आप सबका अभिनंदन और स्वागत। मैं अनुराधा शारदा आप सबका धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे वीडियोस देखे, सराहाए, उन पर अपना कमेंट्स और अपने सुझाव दिए। आज हम एक बहुत ही संवेदनशील टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं, homosexuality. जब हम किसी भी चार्ट का एनालिसिस इस दृष्टिकोण से करते हैं तो क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हमें देखने चाहिए, उस पर आज हम चर्चा करेंगे। homosexuality astrology के दृष्टिकोण से सबसे पहले हम देखते हैं एरी साइंस यानी वायु तत्व की राशियां। वायु तत्व की तीन राशियां हैं, मिथुन राशि, तुला राशि और कुंभ राशि। मिथुन राशि हमें कम्युनिकेशन सिखाती है, सिखाती है कि हम अपने भाई बंधुओं के साथ किस प्रकार का व्यवहार करें। कॉन्ट्रैक्ट्स जो हमारे होते हैं वो सारे उसी राशि से आते हैं। तो एक प्रकार से आपकी और मिथुन राशि आपको क्रिएटिविटी भी सिखाती है, आपको आपका जो थॉट प्रोसेस है वो उस राशि से दिखाई देता है। तो इसी के लिए ये राशि भी इम्पोर्टेंट होती है। फिर जब हम तुला राशि की ओर बढ़ते हैं, तुला राशि से आपके पार्टनर्स और आपके प्रोफेशनल या पर्सनल दोनों पार्टनर्स दिखाई देते हैं। तो पार्टनरशिप की जहां बात चलती है या लाइफ पार्टनर्स की जहां बात चलती है, हम तुला राशि का भी विश्लेषण करते हैं। और कुंभ राशि उन संस्थाओं को या संगठनों को बताती हैं जिनमें आप जिनसे या लोगों से, जिन लोगों से आपके साथ आपका उठना बैठना जिन लोगों के साथ होता है, या एक सिमिलर थॉट प्रोसेस वाले लोग जब मिल जाते हैं तो वो एक किसी संगठन का निर्माण करते हैं, वो भी हम 11th house of the natural zodiac यानी कि कुंभ राशि से देखते हैं। तो जो वायु तत्व के राशि हैं वो ये सारी चीजें दिखाती हैं। फिर हम ये देखते हैं, हम ये जानते हैं कि जैसे कोई भी लग्न हो, तृतीय भाव, सप्तम भाव और एकादश भाव इन बातों को दर्शाता है, तो वो भी फंक्शनली जो होते हैं वो ये वायु तत्व के बन जाते हैं, अर्थात इनके जो स्वामी हैं वो भी ये रूप दिखा सकते हैं। तो फिफ्थ लॉर्ड और एट्थ लॉर्ड या फिफ्थ हाउस और एट्थ हाउस के साथ यदि थर्ड हाउस सेवेंथ हाउस और इलेवेंथ हाउस जुड़ता है, उनके लॉर्ड्स जुड़ते हैं, तो ये सारी जो बातें हैं ये सामने उजागर होके आती हैं। साथ ही अष्टम भाव जो होता है वो शारीरिक संबंध का भाव होता है, तो अष्टम भाव के साथ भी एरी प्लैनेट यानी वायु तत्व के जो ग्रह हैं शनि और राहु, इनका जुड़ना भी बहुत जरूरी होता है जब ये रिश्ते सामने उभर कर आते हैं। लास्ट में नक्षत्र की ओर हम बढ़ते हैं। नक्षत्र में मेरी रिसर्च में मैंने ये पाया है कि अनुराधा नक्षत्र और सदभिष नक्षत्र, साथ ही कुछ हद तक उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र, यदि ये नक्षत्र इन राशियों से जुड़, इन भावों से जुड़ते हैं या इनमें कोई ग्रह होता है तो ये ये राशि आपको, ये नक्षत्र आप किसी को भी इस प्रकार के संबंध की ओर झुकाव दे सकती हैं। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि कालपुरुष कुंडली के तृतीय भाव, सप्तम भाव और एकादश भाव में राहु का पूरा पूरा नक्षत्र आता है, चाहे वो आर्द्र हो, चाहे वो स्वाति हो या सदभीष हो, जिसमें हम जानते हैं कि राहु वायु तत्व है, ये राशियां भी वायु तत्व है, तो ये तृतीय भाव, सप्तम भाव और एकादश भाव बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। साथ ही ये नक्षत्र बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं जब हम homosexuality की बात कर रहे होते हैं। तो आए हम कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सबसे पहले हम माइकल एंजेलो का चार्ट लेते हैं। सिस्टीन चैपल को पेंट करने वाले डेविड जैसी बहुत सुंदर स्टैट्यू को बना, स्कल्पचर जो जिन्होंने किया, माइकल एंजेलो का नाम आज तक उनके मरने के पांच दशक, पांच सौ साल बाद तक है। क्यों है? क्योंकि उनकी क्रिएटिविटी का कोई जोड़ नहीं था। और जैसे मैंने आपको बताया पहले कि क्रिएटिविटी हम थर्ड हाउस और फिफ्थ हाउस से देखते हैं। माइकल एंजेलो के चार्ट में थर्ड हाउस में, तृतीय भाव में, सदभीष नक्षत्र में चंद्रमा बैठा हुआ है और तृतीय भाव का जो स्वामी है यानी शनि, वो अष्टम भाव में बैठा हुआ है। अष्टम भाव में शनि एक एरी प्लैनेट, वायु तत्व का ग्रह बन के बैठा हुआ है। तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिलेशन थर्ड हाउस और एट्थ हाउस का हमें देखने को मिलता है। फिर हम ये देखते हैं कि एकादश भाव का स्वामी शुक्र पंचम भाव में बैठा हुआ है और पंचम भाव से एकादश भाव को दृष्ट भी कर रहा है। हम ये भी देखें माइकल एंजेलो के चार्ट में कि शनि जो तृतीय भाव का स्वामी है वो पंचम भाव को अपनी दसवीं दृष्टि से दृष्ट कर रहा है और बुध जो सप्तम भाव का स्वामी है वो तृतीय भाव में अष्टमेश शुक्र अष्टमेश चंद्रमा के साथ और सदबिहीश नक्षत्र में दोनों चंद्रमा और बुध बैठे हुए हैं। तो इस तरह से हमें मालूम पड़ता है कि माइकल एंजेलो का जो झुकाव था वो homosexuality की तरफ ही था। दूसरा चार्ट जो हम लेते हैं वो बहुत ही फेमस इटालियन जो डिजाइनर थे वर्साचे, उनका चार्ट हम लेते हैं। उनके चार्ट में सबसे पहले हम राशि देखते हैं। राशि में वायु तत्व की राशियां पर जब हम ध्यान देते हैं तो कुंभ में उनका चंद्रमा है और तुला राशि में उनके तीन प्लैनेट्स हैं, तृतीय पंचम भाव के स्वामी, सप्तम भाव का स्वामी और एकादश और अष्टम भाव का स्वामी, ये सभी तुला राशि में विद्यमान हैं। यानी ये तीनों राशियां बहुत एक्टिव हैं। फिर हम देखते हैं कि अष्टमेश जो है वो भी द्वादश भाव में है और साथ ही सप्तमेश के साथ है। सप्तम भाव में एक एरी प्लैनेट यानी कि राहु विद्यमान है। नक्षत्र की जब हम बात करते हैं तो अनुराधा नक्षत्र पर उनका लग्न बैठता है और साथ ही सूर्य जो उनके दशम भाव का स्वामी है वो भी अनुराधा नक्षत्र में ही विद्यमान है। चंद्रमा उनका सदभीष्ट नक्षत्र में है और सप्तम भाव में बैठे हुए राहु जो चंद्रमा के नक्षत्र में है वो रोहिणी नक्षत्र में है, उनके नक्षत्र में चंद्रमा है। अर्थात राहु और चंद्रमा का बहुत ही गहन संबंध यहाँ हमें दिखने को मिलता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि उनकी लाइफ में डेफिनेटली जो भी फ्रेंडशिप्स बनी, जो भी एसोसिएशंस हुए, वो इनके काम के दौरान हुए और फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते बढ़ते वो सारे उनके पर्सनल लाइफ में कन्वर्ट हो गए, क्योंकि सूर्य जो है वो उसका और चंद्रमा का भी एक चार और दस का रिलेशन बनता है। आगे हम लियोनार्डो दा विंची का केस लेते हैं। उनके केस में भी आ, हम देखते हैं कि सबसे पहले तृतीय भाव में जो लग्न है वो ही इन आ, उनका जो लग्न है वो ही आ, एक आ, वायु राशि का है, वायु तत्व का है। लेकिन हर वायु तत्व, फिर मैं बोलूंगी कि हर वायु तत्व जरूरी नहीं है कि उसी ओर उनका झुकाव हो, लेकिन आगे जब हम उनका पूरा केस स्टडी करते हैं तो हम ये देखते हैं कि तृतीय भाव में राहु जो कि एक वायु तत्व का प्लैनेट है वो बनता है, वो बैठता है, और गुरु जो तृतीय भाव का स्वामी है वो पंचम भाव में सदबिहीश नक्षत्र में बैठता है। साथ ही सप्तम भाव में एकादश भाव का और वायु तत्व की राशि का स्वामी शुक्र बैठे हैं। सूर्य एकादश भाव के स्वामी हैं और शुक्र जो है वो लग्न तुला राशि के स्वामी और अष्टम भाव के भी स्वामी हैं। इसी प्रकार हम देखते हैं कि उन लियोनार्डो दा विंची, जो कि एक बहुत ही प्रतिभाशाली व्यक्तित्व के मालिक थे, उन और उनका और उनके बारे में ये कहा गया है कि कोई भी चीज बनाने में उनकी शक्तियां, वो बहुत ही, उनकी जो इमेजिनेशन थी वो बहुत स्ट्रांग थी और उनका झुकाव भी समलैंगिक या homosexuality की तरफ ही था। ये सारी चीजें हम उनके चार्ट से बहुत अच्छे से देख सकते हैं। तो एक बार फिर हम उन प्रिंसिपल्स को दोहराते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि एरी साइंस बहुत एक्टिव होने चाहिए चार्ट में, फिर यानी कि कुंभ राशि, तुला राशि और मिथुन राशि, ये तीनों राशियां बहुत एक्टिव होनी चाहिए। साथ ही पंचमेश, पंचम भाव, अष्टम भाव से ये तीन पांच, तीन सात और ग्यारह के जो स्वामी हैं, इनका कोई संबंध होना चाहिए। जो वायु तत्व के ग्रह हैं, चाहे वो राहु हो या शनि हो, इनका तृतीय भाव, पंचम भाव और अष्टम भाव, इससे कोई संबंध होना चाहिए। और फाइनली जब नक्षत्रों की बात करते हैं तो सदभिष नक्षत्र और अनुराधा नक्षत्र का भी संबंध कहीं ना कहीं आना चाहिए। साथ ही बहुत केसेस में मैंने उत्तर फाल्गुनी का भी वर्णन देखा है। तो इसी के साथ अपने कमेंट्स लिखना ना भूलें और अपने सुझाव भी हमें जरूर भेजें। फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।